हेलो दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मोरिटोरियम 350 के बारे में जैसा कि आप सभी जानते हैं कि RBI ने आलेड़ी दो बार मोरिटोरियम की सुझा दिये यानि कि अगर आपकी यह माई 1 माज 2020 से लेके 31 अगस 2020 की बीच में आ रही है तो आपको यह में भरने की जरूत नहीं है अगर आपने मोरिटोरियम के लिए अपलाई किया है तो जैसा कि हम आज की रेड़ की बात करें तो अभी भी बहुत सारे इस्टेट है जो लॉकड़न में चल रहे हैं जिससे की बीजनेस और सैलरी में काफी दिक्कते आ रही है और जिन्होंने थोड़े पैसे सेयो करके रखे वह चाहते हैं अभी उन पैसों का अपने फैमिली के लिए बचा के रखना ना कि जब तक पुरा माहौल सहीं नहीं हो जाए बट moratorium period में जो bank interest लगा रही है उससे सब कोई परसान है सब यही चाहते हैं कि moratorium period के जो interest से bank माफ कर दे जिसके लिए अगर बैंक अपने moratorium period के interest से वह माफ कर देगी तो जिसे bank को काफी loss होगा इसके related भी में एक वीडियो बना के रखिये कैसे आप moratorium period में जो लगने वाले interest से आप उससे बस सकते हो इस वीडियो का link में चे आपको description में और i button में दे दूंगा तो आप इस वीडियो को वहां से भी देख सकते हो तो चलिए आप हम बात करते हैं moratorium 3.0 के बारे में यह कै आप इसके कैसे फायदा उठा सकते हो वीडियो स्टाट करने से पहले अगर आप इस चनल पर नए हो तो प्ली लाइक सब्सक्राब करना साथ जाथ बैल लाइक हैं को प्रेस करना मत भूल अर्बिया को moratorium की तीन रिपोर्ट सबसे ज्यादा effect करते हैं जिसमें lockdown रिपोर्ट और आइब रिपोर्ट मिंस इंडियन बैंक असाशेशन रिपोर्ट जैसा कि महाराष्टा गवर्मेंट ने अल्री लॉगड़न 31 जुलाई तक बढ़ा दिया और भी बहुत सारे इस्टेट है जो लॉगड़न अल्री बढ़ा दिया जिससे पूरी तरह से कामकाश च्छप ह जैसा कि हाला तभी दिख रहे हैं कि लॉगड़न और भी आगे एक्ट्रेन हो सकता है और ऐसे में जो कामकाश पूरी तरह से ठाफ है तो जो आगे बॉर्वर हैं जो अपनी एमाई किस्ट भरने वाले वह अपनी किस्ट को नहीं भर पाएंगे 24 जुन 2020 को IMF ने अपनी आप्लाइ क कर ता जिन्हों ने आप्लाइए निए निकिया ता उसमें थारी परसंट लोगों ने अपनी एमाई ने पिमिंड किये और इस बात को देखते हुए आरबे थे मेने के लिए मोर्ट्रेन को कर सकते है और आईब आई ने भी आर्विया और को रिकॉमेंडड किया कि अगर कोई भी बैंक से आप मोटोरियम अप्लाइ कर रहे हैं तो 15 दिन में उसका एस्टेटेस चेक कर लिजे क्योंकि कभी-कभी बैंक कभी डिले कर देते जिससे वो मोटोरियम आपका रिचेट हो जाता है उमीद करता है आपको मेरे वीडियो पसंद आएगे वीडियो पसंद आए तो फ्ली लाइक से सब्सक्राइब करना साथ साथ बैल आइगन को प्रेस करना मत बूला करके बैंकिंग से लिटेट आपको ऐसी वीडियो इस चैनल पर मिलती रहेंगे थैंक्यू